राधे कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हम सब हम सबने अभी श्राद्धों में अपने पितरों के पूजन किया और कुछ एक ऐसे उपाय किए कि जि, उन जिस कारण से हमारे घर की सुख शांति और समृद्धि बढ़ती जाए। उसके बाद हम सबने नवरात्रों का पूजन किया और नवरात्रों में भी हमने कुछ एक छोटे मोटे उपाय किए जिससे आर्थिक समृद्धि हो, संतान की प्राप्ति हो और भी हमारे घर में जो समस्याएँ चल रही हैं वो सबकी सब समाप्त हो जाएँ। इस तरीके से उपाय किए। तो ये तो दोस्तों कुछ खास दिन थे, श्राद्ध थे या नवरात्रे थे जिसमें हम ये सब कुछ करते हैं, पर इसके अलावा भी तो हमें ये सब कुछ चाहिए। इन दिनों के अलावा भी तो हमें कुछ चाहिए ना। सुख चाहिए, शांति चाहिए, आर्थिक समृद्धि चाहिए, संतान चाहिए, हमारी संतान ठीक से प्रोग्रेस करती रहे, ये सब कुछ चाहिए। तो उसके लिए मैं आपको छोटे-छोटे से उपाय बता रही हूँ। ये आप पूरे वर्ष में कभी भी कर सकते हैं। जब कभी भी आपको इस तरीके की कोई समस्या आती है तो आप इन उपायों को कर सकते हैं। पर उसके पहले मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैं आपको छोटे-छोटे से उपाय बता रही हूँ। मैं सबसे पहले आपको बता रही हूँ रोज़गार या नौकरी। आप कोई जॉब पाना चाहते हैं या आप जॉब के अलावा किसी और तरीके का कोई रोज़गार करना चाहते हैं और आपको या तो मिल नहीं रहा है या अच्छा नहीं मिल रहा है या कोई प्रॉब्लम आ रही है उसके अंदर, तो आप ऐसा कर सकते हैं, नीम की लकड़ी पर हवन हवन कुंड ले लीजिए, उसमें नीम की लकड़ी पर जो ये सरसों होती है ना, पीली सरसों, वो उस सरसों के दाने से हवन कीजिए और आप जो उस समय मंत्र बोलेंगे वो होगा ओम शम शनैश्चराय स्वाहा। दोस्तों, इसके साथ ही साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ। जब हम स्वाहा कहते हैं, स्वाहा बोलने के साथ ही साथ हवन कुंड में हमारे हाथ में जो भी समिधा है वो हमें डाल देनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया नीम की लकड़ी पर सरसों, तो आपके हाथ में सरसों है, वो सरसों आपको स्वाहा के साथ ही अग्निकुंड में डालनी है। और आपको जो हवन के लिए जो सामान हम पकड़ते हैं वो ये तीन फिंगर्स, बीच की ये दो फिंगर्स और अंगूठा, इसमें ऐसे पकड़ के और ऐसे डालते हैं। इस फिंगर को हम बिल्कुल अलग रखते हैं, ये और ये छोटी फिंगर, ये दोनों फिंगर्स अलग रहती हैं। और ये तीन फिंगर से हम पकड़ के और हम उसको स्वाहा ऐसे करके अग्निकुंड में डाल देते हैं। तो ये बात का बहुत ध्यान रखिए। ये वाली जो फिंगर है ना तो माला फेरते समय यूज़ होती है और ना ही इस फिंगर को हम पूजन में यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आप, यदि आपको रोज़गार या नौकरी की समस्या आ रही है तो नीम की लकड़ी पर सरसों के, पीली सरसों के दानों से हवन कीजिए। आप कम से कम 11 बार कर सकते हैं और अधिक से अधिक आप जितना चाहें, पर कम से कम 11 बार ये हवन कीजिएगा। दिन में एक समय निश्चित रखिए और कम से कम शनिवार से शनिवार 7 दिन ज़रूर कीजिए इस हवन को। आप यदि इस तरीके से करते हैं तो रोज़गार की समस्या समाप्त हो जाएगी। आपका इसका मंत्र होगा ओम शम शनैश्चराय स्वाहा।
अब दोस्तों मैं आपको एक दूसरी समस्या जो हमारी जनरली आती ही रहती है, वो समस्या हम कितना भी कमा लें कर लें, रुपया तो एक ऐसी, धन तो एक ऐसी चीज़ है जो कभी भी पूरी नहीं हो पड़ती है, हमें कभी ना कभी कोई ना कोई कारण से आर्थिक समस्या आ ही जाती है। तो आर्थिक समस्या से के निवारण के लिए मैं आपको एक उपाय हवन बता रही हूँ। आम की लकड़ी, आम की लकड़ी हवन कुंड में रखिए और पहले से ही खीर बना के रख लीजिए और आम की लकड़ी पर में खीर से आपको उसमें खीर डाल के हवन करना है और जो मंत्र आपको बोलना है वो है ओम श्रीम श्रीये स्वाहा, ओम श्रीम श्रीये स्वाहा। अब खीर डालने के लिए आपको स्पून का यूज़ करना पड़ेगा और स्पून में भी इस फिंगर को मत यूज़ कीजिएगा, इन, इन, इन फिंगर से पकड़ के और ओम श्रीम श्रीये स्वाहा, ये भी आप 11 बार कीजिए और अधिक से अधिक आप जितना कर सकते हैं बहुत ही अच्छी बात है। 108 बार कर लें तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो 11 बार कीजिए। और ये आप शुक्रवार के दिन से शुरू कर सकते हैं, इसको शुक्रवार के दिन से शुरू कीजिए और अगले गुरुवार तक इसको कीजिए, एक हफ्ता पूरा कीजिए, एक पूरे हफ्ते में, क्योंकि एक पूरे वीक में क्या होता है सारे के सारे दिन सब आ जाते हैं, तो जो किसी भी दिन की कोई भी बाधा होती है तो वो शांत हो जाती है। तो इस तरीके से आम की लकड़ी पर खीर से ओम श्रीम श्रीये स्वाहा बोलकर ये मंत्र कीजिए, इससे आपकी आर्थिक समस्याओं का समाधान होगा। यदि आर्थिक समस्या आ रही है तो उसका भी समाधान होगा। अब मैं आपको बता रही हूँ शत्रु बाधा, शत्रुओं से, शत्रुओं की जो बाधा आ रही, शत्रु कभी-कभी शत्रु बहुत परेशान करने लग जाते हैं, शांति भंग कर देते हैं घर की। तो उसके लिए मैं आपको जो हवन बता रही हूँ वो है नीम की लकड़ी। अब इसमें देखिए आपको नीम की लकड़ी लेनी है, तो नीम की लकड़ी पर काले तिल से हवन कीजिए, नीम की लकड़ी पर काले तिल से हवन कीजिए और ओम ऐंग रींग क्लींग चामुंडाय विचे स्वाहा ये बोलकर हवन कीजिए। वही 11 बार कीजिए, 108 बार कीजिए, जितना आप कर सकते हैं आप कीजिए, मन से कीजिएगा, विश्वास के साथ कीजिएगा, तो थोड़े से में भी बहुत ज़्यादा का फल प्राप्त हो जाएगा। फिर इसके बाद में जो अगला आपका है वो है संतान प्राप्ति। संतान प्राप्ति के लिए, जैसे संतान प्राप्ति के लिए भी आप ये कर सकते हैं, आपके संतान है और संतान को कोई प्रॉब्लम आ रही है, उस प्रॉब्लम के निवारण के लिए भी आप इस हवन को कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आम की लकड़ी पर, आम की लकड़ी पर माखन मिश्री से हवन कीजिए। घर में दूध की जो मलाई होती है आप उससे माखन निकाल लीजिए, उसमें मिश्री मिक्स कर लीजिए और उसको भी आपको स्पून से ही डालना पड़ेगा। और उसमें जो आपको मंत्र बोलना है वो है ओम क्लीम कृष्णाय नमः। जो आपका मंत्र होगा संतान प्राप्ति के लिए या संतान की बाधा की को जो समस्याएं झेलनी पड़ रही उसके लिए ओम क्लीम कृष्णाय नमः स्वाहा, ये मंत्र आपको बोलना है। ठीक है दोस्तों, जिससे कि संतान के पक्ष के लिए जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो।
और जो लास्ट में है वो हवन जो मैं बता रही थी वो किसी विशेष कार्य की पूर्ति के लिए, कोई विशेष कार्य जैसे कि आप अपने बच्चों की शादी विवाह करना चाहते हैं, आप घर खरीदना चाहते हैं, आप जॉब चेंज करना चाहते हैं, तो किसी विशेष कार्य के लिए जब आप करते हैं तो आपको क्या करना है, आम की लकड़ी पर घी और दूर्वा, घी एक कटोरी में घी लीजिए और दूर्वा जो होती है दूब, हरी जो दूब होती है उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उसमें डाल लीजिए और घी और दूर्वा से आपको हवन करना है और जो मंत्र आपको बोलना है वो बोलना है ओम गंग गणपतिये नमः। इस मंत्र का प्रयोग कीजिए और विश्वास के साथ करना होता है दोस्तों, कम से कम 11 और ज़्यादा से ज़्यादा 108 बार, और आप किसी भी दिन कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप इस तरीके से करेंगे तो भगवान आपको हमेशा सहायता करते हैं। बस भगवान पे विश्वास कीजिए, खुद पे विश्वास कीजिए। जय श्री कृष्णा दोस्तों।